हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सब याशा करता हूँ, आप सब ठीक होंगे, मेरा नाम है सुधिर और आज हम शुरू करेंगे हिंदी ओलम्पियाड ठीक है, तो हिंदी भी पढ़ेंगे, हिंदी के ओलम्पियाड होते हैं, तो उनके भी कोशिंस को हम पढ़ेंगे और चीजों को सम करते हैं, तो देखिए, यह क्लास 5 के लिए है, ठीक है, तो आप भी देख सकते हैं से, अगर आप हिंदी पढ़ रहे हैं, तो आप देख सकते हैं से, पहला है, कोशन एक से, प्रशन संख्या 1-18 तक दिये गए प्रशनों के विकल्पों में सही विकल्प का चैन की जिए, त अंड, का यह सब क्या है, एक अंड के प्रशन, यानि कि एक नम्ब का क्वेश्जन है, यह सब, पहला है, अपनी विचारों या भाओ को एक दूसरे तक पहुझाने का माध्यम केहलाता है, तो देखिए, अपने बातों को आप दूसरे के पास किस चीज से पहुँचाते हैं तो आप language के मादम से पहुंचाते हैं भाषा के मादम से पहुंचाते हैं क्योंकि जब आप कोई language आने की तभी तुसे बता पाएंगे ठीक है तो भाषा के मादम से अपनी बातों को पहुंचाते हैं अगला है भाषा में ध्वनियों को लिखने के लिए जिन संकेत और चिन्नों का प्रयोग किया जाता है वहा है तो भाषा में जो धोनी होती है उनको जिन जो संकेत और जो चिन्न के लिए प्रयोग किया जाता है उसे हम क्या कहते है उसे हम कहते है लिपी Question number 3 Hindi भाषा के लिपी क्या है तो हिंदी भासा के लिपी है आपकी देवनागरी, अब गुरुमुखी जो लिपी है, यह किस भासा की है, पंजाबी भासा की, और रोमन जो है आपकी, किस की है, इंगलिस की, ठीक है, अगला है उर्दु की क्या है, फार्सी, अगला है question number 4, भारत देश की मानेता, प्राप्त भाशा को दिया गया है, ठीक है, question number Five, मुख से निकलने वाली परतेक स्वतन द्रवाच कहलाती है, तो देखें, जो हमारा मुख है, यानि कि जो हमारा मुं है, मुं से जो भी आवाज लिकलती है, स्वतनत भस्ता में उसे हम क्या बोलते हैं, ध्या बोलते हैं, क्या व्याकरड़ वह शास्त्र है जिससे मनुश भासा को बूलने का, लिखने का, पढ़ने का और समझने का सुध ग्यान पराप्त करता है। किसी भी भासा के साहित को किस रूप में सुरक्षित रखा जाता है तो किसी भी भासा को साहित को लिपी के रूप में आपका क्या सुरक्षित रखा जाता है और किसी भी भासा को लिखने का ढ़ंग क्या कहलाता है लिपी कहलाता है अगला Q9 वह किसे चोटी-चोटी मुल धनी कहलाती है ने हम क्या कहते है वर् plaint कहते है अब देखे भारती जो सम्मीधान है उसकी अठवी अनसूची में आपकी बाइड़ भार्साओ के मानिता दी गए है वर्नो का सार्थक समूः कहलाता है तो वर्णों का साथ तक समू क्या कहलाएगा शब्द कहलाएगा ठीक है जैसे वर्ण क्या होते हैं जैसे का हो गया खा हो गया यह सब क्या है वर्ण है अब जैसे यहां पर कुछ भी लिखा हो माली जे लिखना है संगम तो संगम संगम तो संगम देखिए पहला वर्ण सा है द तो हमारे देश में सविकार किया गया तो देखी किस भासा को शुक्रार किया है अब यहां पर क्या है मैंने बताया कि भारते समिधान की जो आठवी अनसूंचिए उसमें 22 भासां को मनेता प्रदान की कही है 14 सितंबर को क्या मनाते हैं लिवस क्या मनाते हैं ठ maturity को अगला ऑगला थे स्फविल कुछ नबर 13 से 18 तक यह तू मार्ग के distinction है तो पहला है हमारी प्राचिन भाषा एंग्रेजी है तो यह गलत है दुनिया की सबसे प्राचिन भाषिका होसा घ्लीट स्बसक्रिक चुछ ऐ तो यह सही है और कहीं कहीं पर आप पढ़ेंगे भासा के तीन लूप हैं मौकिक लिखित और सांकेति लेकिन मेंली आपके दो ही हैं मौकिक और लिखित तो इसमें पहला गलत है दूसरा सही है तो इसका आंसर क्या बने का आप्षिन नमबर C अब देखें यहां पर दिये गए कथनों को पढ़कर सही विकल्प का चैन करिए तो यहां पर कहा है भासा विचारों के आदान प्रदान का साधन है बिल्कुल ठीक है दूसरा है भासा को लिखने की निश्चित चिन्हों को लिपी कहते हैं यह भी ठीक है तो इसमें सही कौन स है ऑप्शन नमबर भी यहां पर सही है कथन पहला और दूसरा क्या है दोनों सही है अगला है 50 नमबर निमलिखित में से लिखित भाषा का रूप है तो लिखित भाषा का रूप क्या है कि ऐसी चीज़े जहां पर लिखी जाती है तो पहला है आपका समाचार पत्र इसमें लिखा जाता है और साथ ये रेडियो वारता है ये मौकिक रूप है तो ये गलत हो जाएगा बैंक के चेक में भी हमें लिखना पड़ता है और भाशन में भी हमें बोलना पड़ता है तो लिखने वाली चीज़ें कौन से हैं पहला और तीसरा option number D भाशा का सही क्रम क्या होगा तो देखिए सबसे पहले ध्वनी आता है पहले नमबर पर ठीक है ध्वनी सबसे चोटी होते है उसके बाद बढ़ता है वर्ण जब हम बोलेंगे तो वर्ण बनेगा वर्ण से शब्द बनेगा ठीक है उसके बाद क्या बनेगा वाक्य बनेगा च पहली बात यहां पे जो राज भाषा है राज भाषा हम किसे कहते हैं तो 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 जो हम अपने माबाप से चीजों को बोल के सुनते हैं सुनकर सीखते हैं जो भाषा उसे क्या कहते हैं बोली कहते हैं तो दिए का वन नमबर दी का वन नमबर तो कौन सा मेंट है 2341 आपका कहां पर है यहां पर गडबढ हो रहा है फो नमबर पर एक मिनट यहां पर कहना बोली जो होती है ठीक है तो बोली जो होती है वह बहुत ही छोटे छेत्र में मलब कि कोई छोटा सा जगा है जहां पर जिस तरीके की बोली बोली जाती है उसे हम कहते हैं ठीक है वहां पर कुछी छोटे छे प्रशा होती है यह मलब जो हमने माबाप से सुनके सीखते हैं ठीक है तो यहां पर जाएका टू यहां पर जाएका थिरी और यह जाएका फोर टू थी वन फोर बनेगा ऑप्शन नमबर डी अगले कॉश्च नमर 18 यहां पर देखियो को हमें मैच करना है अंग्रेजी को जो लपी है वो कौन है अंग्रेजी की की न committed रोवन यहां न हो जाएका 2315 तो यह आपका सही हो जाएगा तो दोस्त यहां पर आपका वीडियो खत्म होता है हिंदी ओलम्पियाट का यह पहला वीडियो तर वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो देखे मज़ा आया की नहीं आया ठीक है कमेंट में लिखके बताइएगा और साथे साथ अगर आप कुछ पे करना चाहते हैं मुझे तो मेरा QR code है आप उसे scan करके pay कर सकते हैं मैं आपको उसे दिखा दे रहा हूँ यह है दोस्तो मेरा QR code और आप इसे अपने phone से scan कर सकते हैं और आप इस पे पैसे send कर सकते हैं कोई जबरदस्ति की बात नहीं है अगर आपका मन करता है तो ही आप send क कर यह मैं तब भी पढ़ाऊंगा आपको फ्री में ठीक है चलिए तो वीडियो पर जितनी भी वीडियो पढ़ेंगी यूटूब पर सारी फ्री रहेंगी ठीक है चलिए तो मिलते है अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार